हाय, नमस्कार, मेरा नाम है गगन राव पाटिल और आप देख रहे हैं money nine JhatPat. Cryptocurrency को भले सरकार मान्यता देने के मूड में हाल फिलहाल नहीं दिख रही हो, लेकिन Investors के हित के बारे में जरूर कहीं ना कहीं सोच रही है। ताज़ा तस्वीर तो कुछ ऐसे ही बयां कर रही है। क्रिप्टो पर जल्द पिक्चर साफ हो सकती है। जी हाँ, भारत में cryptocurrency को लेकर बड़ा फैसला आ सकता है। ये हम नहीं कह रहे, बल्कि आर्थिक मामलों के सचिव अजय सेठ ने खुद इस बात की तस्दीक की है। तो बात यह है कि स्टेक होल्डर से राय लेकर cryptocurrency पर कंसल्टेशन पेपर तैयार किया गया है। जल्दी कंसल्टेशन पेपर को पेश भी किया जाएगा। कंसल्टेशन पेपर की बात कहां से आई, इसे ठीक से समझ लेते हैं। दरअसल वित्त मंत्रालय की तरफ से आयोजित एक कार्यक्रम में सचिव ने कहा कि cryptocurrency के मुद्दे पर घरेलू एवं अन्य भागीदारों के साथ चर्चा की गई है। उसी के आधार पर कंसल्टेशन पेपर तैयार किया गया है, क्योंकि cryptocurrency की वजह से पैदा होने वाली चुनौतियों से निपटने के लिए वैश्विक स्तर पर कदम उठाने की जरूरत है। भारत ने cryptocurrency को लेकर सजग रुख अपनाया हुआ है। इस बारे में अभी तक कोई नीतिगत स्पष्टता नहीं आई है। इस पर पेपर तैयार करना इस दिशा में उठाया गया कदम माना जा रहा है। Cryptocurrency को लेकर वैश्विक सहमति बननी बेहद जरूरी है। सरकार निवेशकों की सुरक्षा को देखते हुए cryptocurrency को रेगुलेट करने से पहले दूसरे देशों द्वारा उठाए गए कदमों पर गौर करेगी। क्रिप्टो पर न केवल घरेलू हितधारकों बल्कि आईएमएफ, विश्व बैंक जैसे संगठनों से भी सुझाव लिया है। अब थोड़ा फ्लैशबैक में जाने की जरूरत है। दरअसल वित्त वर्ष 2022-23 के बजट में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने वर्चुअल डिजिटल संपत्ति के लेन देन से होने वाली आय पर 30% टैक्स लगाने का ऐलान किया था। साथ ही बजट में वर्चुअल डिजिटल एसेट्स के लेन देन पर एक फीसद टीडीएस लगाने का भी ऐलान हुआ था। इसके अलावा वित्त मंत्री ने अपनी अमेरिका यात्रा के दौरान cryptocurrency को लेकर चिंता जाहिर की थी। उन्होंने कहा था कि वैश्विक सहमति से cryptocurrency को रेगुलेट करने की आवश्यकता है, जिससे इसका इस्तेमाल मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवाद के पोषण में ना हो। उन्होंने कहा कि cryptocurrency को लेकर ये भारत की बड़ी चिंताएं हैं। इधर बिटकॉइन में तेजी देखने को मिली है। बिटकॉइन पिछले 24 घंटे में करीब तीन फीसदी की तेजी के साथ करीब 24 लाख रुपए पर ट्रेड करती दिखाई दी। उम्मीद है ये खबर आपको जरूर पसंद आई होगी। ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए money nine.